और इस प्रकार से यह human cell है यह एक बार वाइरेस को entry देने के बाद virus की गुलाम बन जाती है और वाइरस की multiple copies बनाने लगती है और यह वाइरस की multiple copies जो है बाकी human cells को infect करते हैं और इस तरह ऐसे वाइरस की बहुत सारी कॉपीज बन जाती हैं और जब वाइरस की बहुत सारी कॉपीज बन जाती हैं तो वो बहुत सारी सेल्स को लंग्स के अंदर, आर्ट्रीज के अंदर, किड्नी के अंदर, गेस्टिन टेस्टिनल ट्राक के अंदर जाके इंफेक्ट करन होने लगती हैं जिसकी वएसे मरीजों को सांस फूलने की शिकायद किड्नी फेलियर की शिकायद लूज मोशन की शिकायद होने लगती हैं और भिन मिन प्रटार के सिम्टम्स आने लगते हैं